हीमाचल के मुख्यमंत्री एविंग भरिष्ट भाजवा नेता जैराम ठाकूर गजसायं बायमारत से रामपूर पहुंचे रामपूर होटल रिजैंसी में उन्होंने कारेकरतों की बैठिक ली वो बरतमार राजनिती घटरा करम पर फीड़ वैक ली उन्होंने कारेकरतों से कांगरेस और सीपियम के चुनाब परचार स्वंदी जानकारियं भी जुटाई उन्होंने कारेकरतों से चुनाबी बेला में जी जान से काम करने की अपील की ताकि भाजवा प्रतैशी राम सुलू को रिकार्ट मतल से जिताया जा सके उन्होंने कारेकर्तों से कहा कि एकजूट होकर पचार का काम करें मुख्यमंत्री रामपूर बिधान सवा हलके के ही ननखंडी नजन सवा को भी संभोधित करेंगे इस दोरान मुख्यमंत्री कांगर्स बिचारधारा से जुड़े कशेतर के कुछ पंचाइती राज से जुड़े प्रमुक जन परतिंदियों रामपूर नगर परशित की पूरुबद एक्सा समेथ युबक मंडला और महिला मंडला को बीदिवक्त भाच्वा में भी शामिल करेंगे परिगर्म निगम रामपूर डिपू की कारेशाला की बदहाली करमचारियों के लिए परिशानी का सबब बना है मौसम साफ हो तो धूल ही धूल बारिश हो तो मुख्या मारस लेकर सीबरिज का कीचड कारेशाला में पहुँण जाता है ऐसे में कारेशाला में कारेट करमचारी ना तो काम कर सकते हैं और उन्हें मुश्कलों का सामना करना पड़ता है माचल परिवाहन निगम तकनीकी करमचारी संगठन ने आरोप लगाते हुए बताया कि लोकनिर्मान विवाग के माध्यम से सडक और कारेशाला में सीमेंट कंक्रीट किया गया लेकिन वो कुछी समय बाद उखड गया उनका कहना है कि म्रम्मत कारे में इमानदारी से काम नहीं हुआ है जिससे आज एस्ति बनी हुई है नबल किशोर चेर्मेन हिमाचल परिवन निगम तकनिक की करमचारी संगठन ने बताया कि बीते साल लोकनिर्मान विवाग के माध्यम से रामपूर कारे शाला और संपरक सडको पक्का करने के लिए सीमेंट कंक्रीट से पक्का कियا गया था लेकिन काम गुनवत्ता पूर्म ना होने से सारा उखड गया है पानी की निकासी के लिए नालियों कभी निवाण नहीं हुँआ है ऐसे में निगम के कारेशाला कर्मियों को काम करना मुश्किल हो जाता है बही यूनिट के परधान संजीब कुमार ने बताये कि जो कारे लोक्रिमान विवाग के सोजानने से बर्क्षाब और सडक में हुआ है बेनिमन सतर का काम हुआ है उन्होंने बताई कि लोक्रमान विवाग से भी कई वार इस बारे में शिकाइद की गए हैं लेकिन कोई हल नहीं निकला है चुनावा में युवाओं की एहम भूमका रहती है लेकिन जादातर युवा लोकतंतर के महापरम में अपनी आहुती नहीं डालते हैं और वैस पक्रिया से पती उदास सीन रहते हैं इसलिए युवाओं को जागरू करने के लिए सोलन अखिल भारती बिदार्थी परश्यद ने जागरता भ्यान चलाया है जिसमें युवाओं को चुनावा में मद्दान के लिए परिरित किया जा रहा है प्रेस वारता के दुरान अखिल भारती बिदार्थी परश्यद के बिवाग सैसे होजक अर्चित सुमन ने बताया कि मद्दाता जागरूता भ्यान के माद्दिम से युवाओं को जागरू किया जा रहा है ये भ्यान पहली मेह से लेके 17 मेह तक जारी रहेगा इस अभ्यान में वे तक्रीब एक लाग इस चार भी बांटेंगे और 15,000 टिकर युवाओं को देंगे युवाओं को चुनावां में मद्दान करने के लिए शफ़त भी दिलाई जाएगी उन्होंने बताया कि उनके दोरा सेलफी पॉइंट भी बनाई जाएंगे ताकि वे सेलफी खींच कर सोशल मीडिया पर अपनी फोटो डाल कर दूसरों को भी मद्दान करने के लिए परेडित कर सकें सोलन के किसान हर चुनावन पर पिछले कई दश्कों से केवल फूट प्रोसेसिंग यूनिट के नाम पर ठगे जा रहे हैं भाजपा हो या कांगरेस सभी के बड़े वड़े दिग्जनेता परधान मंत्री मोदी हो या राजनाथ सिंग सभी ने किसानों को फूट प्रोसेसिंग यूनिट के वाईदे तो किये और जीत वी हासिल की लेकिन जीतने के बाद किसानों को किये वाईदे हवा हवाई सावि वाईदे नेताओं को सुनने को मजबूर है। वाईदे ने